नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पायल है, मैं दिल्ली से हूँ। तो आइए अपनी श्रृंखला को आगे बढ़ाएँ। हम डिस्कस कर रहे हैं book animal and the afterlife को, जिसका कि आज मैं चैप्टर्स टू और थ्री का ऑडियो आपके साथ साझा करूँगी, जो कि KIM SHERIDAN जी ने लिखी है। चैप्टर टू की शुरुआत होती है दोस्तों, उसका नाम है अराइवल, आगमन, किसी का आगमन होता है किम और जेमथ की ज़िंदगी में। तो ये स्टोरी इस तरह से शुरू होती है कि एक परिवार दिखाया जाता है जो कि एक अपने पालतू चूहे का परित्याग कर देता है, क्योंकि अब इस चूहे को लाए पसंद नहीं करते, तो इसीलिए वो उसको अपनी खिड़की खोल के उसे बाहर छोड़ देते हैं भटकने के लिए। वह चूहा दो दिन तक यहाँ वहाँ भटकता है, क्योंकि वह एक पालतू चूहा होता है, उसे अपने लिए बाहर खाना ढूंढना नहीं आता। लेकिन जब उस एरिया का मैनेजर उसे पकड़ता है तो वो उसे एक डब्बे में बंद कर देता है। दो दिन बाद वो उस चूहे को मिशेल को दे देता है। मिशेल जो है रैट गर्ल नाम से प्रसिद्ध होती है, क्योंकि वो चूहों को अत्यंत प्रेम और स्नेह करती है। उसका नाम रैट गर्ल होता है। तो जैसे ही वह डब्बा खोलती है मिशेल, वो चूहा कूद के उसके ऊपर, उसके कंधे के ऊपर आ जाता है, जैसे उसे धन्यवाद कर रहा हो कि तुमने मुझे बचा लिया। मिशेल उसकी अवस्था को देखती है, वह काफ़ी कमज़ोर लग रहा होता है। मिशेल उस चूहिया को अपने घर ले जाती है और उसका नाम जून रखती है। जून को अपने घर में रखती है और उसका ध्यान रखती है, परंतु मिशेल जो है एक वर्किंग वुमन होती है, वो काम के लिए बाहर जाती है। तो पहले दिन जब वो उसे पिंजरे में बंद करके जाती है तो वो देखती है, वापस आती है तो देखती है कि जून ने एक बच्चे को जन्म दिया होता है। जबकि आमतौर पर ऐसा होता है कि चूहे बहुत सारे बच्चों को जन्म देते हैं, परंतु क्योंकि जून जिस अवस्था में पाई गई थी वो बहुत ही कमज़ोर हालत में थी, उसका एक ही बच्चा हुआ और वो भी चल बसा कुछ ही क्षणों में। यह जो है बड़ा ही दुखदाई घटना होती है मिशेल के लिए कि क्यों उसकी कंडीशन, इसकी हालत ऐसी हुई। अगर इसका ध्यान रखा जाता तो ऐसा ना होता। मिशेल उसका बहुत अच्छे से ध्यान रखती है और दोस्तों समय चलता जाता है, आगे बढ़ता जाता है, दिन निकलते जाते हैं। मिशेल ने कंपनी में अप्लाई किया होता है जो उसकी एक ड्रीम जॉब होती है। उसको वहाँ से लेटर आता है, उसको ये नौकरी मिल गई होती है। लेकिन अब वो असमंजस में पड़ जाती है। वो बहुत खुश भी होती है और दुखी भी होती है कि वो जून को कहाँ छोड़ेगी। लोग जून से प्यार तो बहुत करते हैं, बट उसे अपनाएगा कौन। वह जानती थी कि दूर दूर से प्यार करना और अपनाने में बहुत अंतर है।
क्योंकि वह अपने नए जॉब में उसको जून को अपने साथ नहीं लेके जा सकती थी। उसकी अपनी लिमिटेशंस थी। तो अब वो एक सही घर की तलाश कर रही थी जून के लिए। लेकिन इसका भी हल मिल गया। उसकी सहेली ने उसे कहा कि मैं एक ऐसे परिवार को जानती हूँ जो जून के लिए एक बहुत ही अच्छी फैमिली होगी। और वो फैमिली होती है दोस्तों किम और जेमिथ की, जो कि बहुत बिज़ी होते हैं अपनी लाइफ में, बट ये जून कहीं ना कहीं से अपना रास्ता बनाकर उनकी लाइफ में आ जाती है। वे पहली बार मिलते हैं और वो उसे ले लेते हैं। किम को अपने स्कूल के दिनों की याद आ जाती है जब उसकी लाइफ में चूहे तब बहुत सारे आए थे, और अब जब वह बड़ी हो गई थी तब अब उसकी लाइफ में वापस ये सब आया था। जेमत की लाइफ का ये पहला जानवर था जो उसकी लाइफ में आया था, जो कि एक चूहा था। तो वो दिन उसे अपने घर ले जाते हैं और वो देखते हैं कि वे काफ़ी कमज़ोर होती है, तो वो उसे बहुत अच्छा खाना खिलाते हैं। दोनों हेल्थ और न्यूट्रिशन में ही होते हैं। उसे बहुत अच्छा खाना खिलाते हैं और उसके साथ बड़े प्रेम से रहते हैं, स्नेह से रहते हैं। जून उनके साथ बहुत आराम से रहती है। किम और जून एक दूसरे से बहुत लगाव करने लग जाती हैं थोड़े ही समय में। और उसके बाद दोस्तों इसी तरह वक्त बीतता जाता है। कुछ समय बाद क्या होता है कि किम के जो पिताजी हैं वो उनके साथ रहने आते हैं। किम और जेमिथ जो कंपनी चलाते हैं उसमें उनको मदद की ज़रूरत चाहिए होती है, बट उनके पास इतना पैसा नहीं होता कि वो बाहर के लोगों को रख सकें। तो उनके पिताजी जो हैं आते हैं और उनकी मदद करते हैं। उनके पिताजी को भी जो है बहुत लगाव हो जाता है जून से और वो इसके दादा बन जाते हैं। जो भी लोग किम और जेमत के घर में आते हैं वो जून को इतना प्यार करते हैं। जून जो है माना जाता है, ऐसा माना जाता है कि जून हर एक को प्यार देने वाली चूहिया होती है। वो कोई भी जो घर में आता है उसके साथ बड़ी ही जल्दी उसके साथ घुल मिल जाती है और हमेशा सभी को स्नेह और प्रेम देती है। तो उसके दादाजी बन जाते हैं किम के पिताजी और उन दोनों को भी आपस में बहुत लगाव हो जाता है। लेकिन समय गतिमान है, कुछ दिनों बाद उनका भी जाने का टाइम आ जाता है, उनको वापस अपने घर फ्लोरिडा जाना होता है। तो जब वो जा रहे होते हैं तब जो है उनको रोना आता है, क्योंकि उनको लगाव हो जाता है उन सबसे बहुत। तो जून जो है इतने में अपने दादाजी के ऊपर चढ़ जाती है, किम उसको हटाने की कोशिश करती है, बट उस वक्त में जो है किम जो जून जो है वो किम की आँखों में देख के जैसे मानो बात करती है कि इस वक्त दादाजी को मेरी ज़रूरत है, मैं उनसे बहुत प्यार करती हूँ, मुझे इनके साथ कुछ पल रहने दो।
और जैसे यकीन मानिए कि किम भी जो है समझ जाती है ये बात। वे कुछ क्षण और जून और दादाजी को एक साथ रहने देती है। जून जो है दादाजी को बहुत हल्का महसूस कराती है, वो शांत हो जाते हैं, जो उनकी आँखों में आँसू आ रहे होते हैं वह रुक जाते हैं और वो खुशी खुशी सबको अलविदा कह के जाते हैं। और वो जब फ़्लाइट में बैठते हैं, प्लेन में बैठते हैं, तब सभी को बताते हैं जून के बारे में, अपने घर पहुंचकर सभी को जून के बारे में बताते हैं। तो इस चैप्टर के अंत में दोस्तों हमें यह बताया जाता है कि जो जानवर हैं वह हमें बहुत कुछ सिखाते हैं। ऐसा हमें लगता है कि ये तो छोटा सा चूहा है, छोटी सी चूहिया है, ये क्या हमें सिखाएगी, बट वे हमें बहुत कुछ सिखाते हैं जीवन में। इंसान क्या करते हैं, इंसान गलतियाँ करते हैं, अपने मन में ग्रजेस रखते हैं, शिकायतें रखते हैं और उन्हीं को लेकर बैठे रहते हैं सालों साल। लेकिन जानवर ऐसे नहीं होते। जो आपके प्यारे पेट्स होते हैं वो आपसे नाराज़ ज़रूर होते हैं। एक बार क्या होता है दोस्तों कि किम जो है, क्योंकि उनका हेल्थ और न्यूट्रिशन का काम होता है तो वो पैकेजिंग का सामान भी बहुत होता है उनके घर में। तो जून अपना एक बड़ा प्यारा सा घर बना लेती है एक डब्बे में, उसके आ, आ, जो छोटे छोटे कागज़ होते हैं उनकी और उसकी और कतरने बना के। लेकिन किम के मन में डर होता है कि कहीं ये किसी पैकेजिंग के साथ ना चली जाए, तो वो इसको उस बड़े से डब्बे को जो है हटा के उसका एक छोटा डब्बा बना देती है। लेकिन इसका असर जून की जो है मानसिक स्थिति पर बहुत पड़ता है। वो बिल्कुल ये इस बात को पसंद नहीं करती कि उसका घर क्यों ख़राब किया गया। वे बहुत दिनों तक किम से नाराज़ रहती है। किम उसे प्यार करती है, उसको सहलाती है और कुछ ही क्षणों बाद वो जो है, कुछ दिनों बाद वो जो है वापस उसके साथ वैसे ही हंसने खेलने लग जाती है और जो उसने उसके लिए नया घर बनाया होता है वह उसमें एडजस्ट कर लेती है। तो इन्हीं सब बातों और घटनाओं से हमें पता चलता है कि हमें जानवरों से बहुत कुछ सीखना चाहिए। वे कितने प्यार से भरे होते हैं, स्नेह से, आपसे लगाव कर लेते हैं कुछ ही दिनों में। क्षमा भाव, क्षमा करना जानते हैं। नाराज़ होते हैं आपसे, एक्सप्रेस भी करते हैं उसको, इंसानों की तरह नहीं कि झूठ बोलें, अपना एक्सप्रेस ना करें इमोशंस। वे अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करते हैं, बट अपने दिल में कोई बातें नहीं रखते। कुछ ही क्षणों बाद वो फिर से आपके साथ वैसे ही हंसने बोलने खेलने लग जाते हैं। तो कोई दिखावा नहीं, कोई छल नहीं, एकदम जो है साफ दिल के। तो हम इंसानों को उनसे बहुत कुछ सीखने को है मित्रों, बहुत कुछ। तो ये चैप्टर यहीं पे समाप्त हो जाता है दोस्तों। अब मैं आपको नेक्स्ट चैप्टर के बारे में बताती हूँ जिसमें, जिसका नाम है chapter four, conversations with rat June. बातचीत शुरू हो जाती है जून के साथ। अब जून के कुछ, जून जब किम की ज़िंदगी में आती है, उससे कुछ समय पहले जो है किम ने बहुत सारे आर्टिकल्स पढ़े होते हैं कि हम जानवरों से बात कर सकते हैं, और उसी के कुछ समय बाद जून भी उसकी ज़िंदगी में आ जाती है। तो वो सोचती है क्या ऐसा होता है।
वो वहाँ से बहुत सारे फ़ोन नंबर्स लेती है और एनिमल कम्युनिकेटर्स को जो एनिमल से बातचीत कर सकते हैं, उनके फ़ोन नंबर मिलाती है और एक एक से मिलने जाती है। उन्हें आधा घंटा वो दोनों किम और जेमत बाहर वेट करते हैं और उन्हें बताया जाता है हाँ जून ने बात की। दोनों बड़े ही हैरान होते हैं कि जून ने क्या बात करी होगी। जून से पूछा जाता है कि क्या वह अकेली है? क्योंकि चूहे जो हैं वो बड़े ही सोशल होते हैं, कंपनी पसंद करते हैं। तो जून का बड़ा साफ़ जवाब आया होता है दोस्तों, बड़ा ही स्पष्ट शब्दों में जून ने जवाब दिया होता है, नहीं, मुझे कोई और साथी नहीं चाहिए, मुझे चूहे साथी नहीं चाहिए। मैं किम और जेमित के साथ बहुत खुश हूँ और मैं यहाँ चूहों से बात करने नहीं, इंसानों से बात करने आई हूँ। ये एक बहुत बड़ा संदेश था, था जो जून ने अपने स्पष्ट शब्दों में उस कम्युनिकेटर को बताया था। और यही बात जो है किम और जेमत को बताई गई, जो कि बहुत हैरान हो गई ये जानकर। लेकिन किम जो है दोस्तों बहुत जल्दी चीज़ें नहीं मानती थी। उसके मन में बड़े ही संशय थे कि क्या ये बातें सच हैं। तो इसका और खुलासा करने के लिए उसने और बहुत सारे एनिमल कम्युनिकेटर्स के नंबर ढूंढे। किसी को वो किसी के बारे, जून के बारे में कुछ भी नहीं बताती थी, हालाँकि वे जानती होती थी, पर वो हर एक से सेम प्रश्न पूछा करती थी, वही सवाल पूछा करती थी। लेकिन बड़ी हैरानी की बात है कि हर एनिमल कम्युनिकेटर वही उत्तर देता था। तो अब उसको विश्वास होने लग गया कि ऐसा होता है कि हमें जानवरों से बात करने के लिए भाषा की ज़रूरत नहीं है, ये टेलीपैथी से चल रहा था। क्योंकि हम उनकी भाषा नहीं समझ पाते। टेलीपैथी जो हम किसी का मन पढ़ लेते हैं। तभी किम अपने थोड़े बचपन में जाती है, जब वो एक दिन बैठ के सोचती है कि बचपन में वो भी वो ऐसा बहुत करा करती थी, उसके पास भी ऐसी क्षमता और शक्तियाँ थी कि वह दूसरों का माइंड रीड कर सकती थी। लेकिन बड़े होते होते शायद वह कहीं खो गए, क्योंकि वह भूल गई, वह अपने कामकाज में इतना व्यस्त हो गई कि वह अपनी इन शक्तियों के बारे में भूल गई कि वह भी कम्युनिकेट कर सकती है। एक घटना बताई गई है दोस्तों कि एक बार क्या हुआ कि जून जो है खाना पीना बंद कर दिया जून ने, और जून जो है इनएक्टिव सी हो गई। तो वो एनिमल कम्युनिकेटर के पास लेके गई, जिन्होंने उसे बताया कि इसकी कोई, इसकी मानसिक स्थिति तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन इसको शारीरिक कष्ट है। तब वहाँ से पता चला कि जून के पैर के ऊपर कुछ, उसकी उंगलियों के ऊपर एक भारी सा ढक्कन गिर गया था जब वो कुछ यहाँ वहाँ चीज़ें छेड़ रही थी, जिससे उसको चोट पहुँची है और इसलिए वह दर्द में है। तो यह उसको पता चला और सच में जब उन्होंने देखा तो वहाँ एक चोट थी। अब किम का धीरे धीरे विश्वास होने लगा इन सब बातों पर।
और इसी को आगे विस्तार में बताते हुए एक घटना बताते हैं कि किम ने एक बार जून से पूछा कि तुम्हें क्या हुआ, तुम खुश नहीं दिख रही। तो जैसे जून ने उसे बोला कि मैं, मुझे चोट लगी है। किम को यकीन नहीं हुआ कि जून ने उसको बताया है कि उसे चोट लगी है। उसने फिर से एक एनिमल कम्युनिकेटर को फ़ोन किया। किम को लगा कि ये सब मजाक होगा, ये मेरे मन की बात है, ये मेरा माइंड अपने आप कहानियाँ बना रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। पर जब उसने एनिमल कम्युनिकेटर से पूछा तो उसने सच में बताया कि हाँ, इसे चोट लग गई है। तो उसने उसका इलाज करा और उसने उसको कुछ ही दिनों में वो ठीक भी हो गई और वापस हंसी खुशी खेलने लगी जैसे वह घर में घूमती थी। तो दोस्तों, इन्हीं सबसे जो है किम बहुत खुश हो गई कि मैं भी जानवरों से कम्युनिकेट कर सकती हूँ। उसकी भी वह शक्तियाँ जाग रही थी टेलीपैथी की, मन को समझने की, एक मन से दूसरे मन तक पहुँचने की। इसके लिए भाषा की ज़रूरत नहीं है, इसके लिए आपको शब्दों की ज़रूरत नहीं है, आप मन पढ़ सकते हैं दूसरों का। तो किम जो है बहुत खुश थी इस नई डिस्कवरी पे अपनी। तो दोस्तों, ये थे चैप्टर्स थ्री और फोर। धन्यवाद।